गाइस, ट्रेन में यात्रा करते समय पटरी के किनारे लगा एल्यूमिनियम Box आपने जरूर देखा होगा, लेकिन क्या आपको पता है पटरी के किनारे इसे क्यों लगाया जाता है, ये क्या काम करता है और ट्रेन में यात्रा कर रहे यात्रियों की सुरक्षा कैसे करता है? गाइस, railway track के किनारे दिखने वाले इस Box को Axel counter box कहा जाता है। इसे हर तीन से पाँच किलोमीटर के बीच लगाया जाता है। अब सवाल उठता है कि ये करता क्या है। गाइस, इसके अंदर एक स्टोरेज डिवाइस होता है जो सीधे ट्रेन की पटरी से जुड़ा होता है। ये ट्रेन के दो पहियों को आपस में जोड़कर रखने वाले एक्सल की गिनती करता है। गाइस, इससे हर पाँच किलोमीटर पर ट्रेन के एक्सल की गिनती की जाती है, जिससे ये पता लगाया जा सकता है कि जितने पहिए के साथ ट्रेन स्टेशन से निकली थी आगे भी उसमें उतने ही हैं या नहीं। अगर ट्रेन की यात्रा के दौरान कोई हादसा हो जाता है या एक या दो डब्बे अलग हो जाते हैं तो ये Axel counter box एक्सल की गिनती करके बता देता है कि ट्रेन जो गुजरी है उसमें कितनी पहिए की संख्या कम है, और इससे रेलवे को इस बात की जानकारी मिल जाती है कि ट्रेन के डब्बे किस जगह अलग हुए। इससे रेलवे को हादसा के बाद की कार्रवाई में भी मदद मिलती है। ट्रेन की पटरी के ठीक बगल में लगा Axel counter box train की गुजरते वक्त उसके एक्सल की गिनती कर लेता है। इसकी जानकारी तुरंत अगले Box को भेज देता है। अगला Box भी करीब पाँच किलोमीटर की दूरी पर लगा होता है और वो भी यही काम करता है, लेकिन एक्सल की संख्या पिछले Axel counter box में मैच नहीं होने पर आने वाले Axel counter box train के सिग्नल को रेड कर देता है। एक्सल की संख्या कम होगी जब ट्रेन का कोई डिब्बा उससे अलग हो जाएगा। ऐसे में हादसे से बचाने के लिए ट्रेन को समय रहते रोकने में मदद मिलती है। इसके अलावा ये ट्रेन की स्पीड और उसकी दिशा भी बताता है।